ओम शैंती, 4 अक्तूबर 2023, मीठे प्यारे बाबा के आज के मधुर महावाक्य, आज की मुडली के कुछ मुख्य पॉइंट्स, आज बाबा हमें समझाते की हम बच्चों को आज्याकारी बनना है, मनमत परमत से मुक्त रहे, सदा श्रीमत पर चलना है, सबको रावन से लिब्रेट होने की युक्ती बतानी है, और भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा करनी है, बाब को याद कर वर्से का अधिकारी बनना है, योगज्वाला अर्थात, श्रेट संकल्पों की शक्ति, वा लगन की अगनी द्वारा अपवित्रता रूपी किच्डे को भस्म करना है, तो चलिए सुनते हैं आज की बाबा की मीठी प्यारी मोडली, ओम श्यान्ती, बाबा के दे, मीठे बच्चे, निष्चे करो कि हम आत्मा हैं, ये हमारा शरीर है, इसमें साक्षातकार की कोई बात नहीं, आत्मा का साक्षातकार भी हो, तो समझ नहीं सकेंगे प्रश्न, बाप की किस श्रीमत पर चलने से गर्ब जेल की सजाओं से छूट सकते हैं। तुम जन जन मांतर जेल बर्ड बनते आए। अब बाप आई हैं उन सजाओं से बचाने। सत्युग में गर्ब जेल होता नहीं। ओम शांती रूहानी बाप रूहानी बच्चों को समझाते हैं। आत्मा क्या है और उनका बाप परमात्मा कौन है। इसे फिर से समझाते हैं क्योंकि ये तो है पतित दुनिया। पतित हमेशा बेसमझ होते हैं। पावन दुनिया समझदार होती है। भारत पावन दुनिया अर्थात देवी देवताओं का राज्य था। इन लक्षमी नारायन का राज्य था। बड़ी धन्वान सुखी थे परन्तु भारत वासी इन बातों को समझते नहीं। बाप, परमपिता अथ्वा रच्टा को ही नहीं जानते। मनुष्य ही जान सकते हैं। जानवर तो नहीं जानेंगे ना। याद भी करते हैं। ही परमपिता परमात्मा वे पारलोकिक फादर है। आत्मा याद करती है अपने परमपिता परमात्मा को। इस चरीर को जन्म देने वाला तो लौकिक फादर है और वह परमपिता परमात्मा है पार लौकिक फादर आत्माओं का बाप मुनुशे लक्ष्मी नारायन की पूजा करते हैं समझते भी हैं यह सत्यूग में थे और राम सीता त्रेता में थे बाप आकर समझाते हैं बच्चे तुम मुझ पारलोकिक बाप को जनम चन्मांतर याद करते आए हो गौड फादर तो जरूर निराकार हुआ ना हमारी आत्मा भी निराकार है ना यहां आकर साकार बनी है यह थोड़ी सी बात भी कोई की बुद्धी में नहीं आती बे तुम्हारा बेहत का बाप रचैता है पुकारते हैं तुम मात पिता आपके हम बनते हैं तो हम स्वर्ग के मालिक बनते हैं फिर आपको भूलने से नर्क के मालिक बन जाते हैं अभी वे बाप इन द्वारा समझाते हैं, मैं रचैता हूँ, ये मेरी रचना है, जिसका राज तुमको समझाता हूँ, ये भी समझ जाते हैं, आत्मा को किसी ने भी देखा नहीं है, फिर क्यों कहते हैं, अहम आत्मा, ये तो समझते हैं ना, अहम आत्मा एक शरीर जोड दूसरा लेती हूँ, महान आत्मा कुन्य आत्मा कहते हैं ना, निश्चे करते हैं, हम आत्मा हैं, ये हमारा शरीर है, शरीर विनाशी है, आत्मा पर विनाशी है, उस परंपिताप परमात्मा की संतान है, कितनी सहज बात है, परंतु अच्छे अच्छे, बुद्धी वान समझ नहीं सकते, माया ने बुद्धी क ताला लगा दिया है, तुमको अपनी आत्मा का ही साक्षातकार नहीं होता है, आत्मा ही अनेक जन्म लेती है ना, हर जन्म में बाप बदलता जाता है, तुम अपने को आत्मा निश्य क्यों नहीं करते हो, कहते हैं आत्मा का साक्षातकार हो, अरे इतने चन कोई को बोला था क्या कि आत्मा का साक्षातकार हो। कोई कोई को आत्मा का साक्षातकार होता भी है परन्तु समझ नहीं सकते। बाप को तुम चानते हो। बेहत के बाप विगर आत्माओं को पर्मात्मा का साक्षातकार भी कोई करा नहीं सकता। कैते हैं हे भगवान तो बाप हुआ न। तुमको दो बाप हैं। एक तो है बिनाशी शरीर को जन्म देने वाला बिनाशी बाप। दूसरा है अविनाशी आतमाओं का अविनाशी बाव, तुम गाते हो, तुम मात पिता, उनको याद करते हो, तो जरूर वे आया होगा ना, जगत अंबा और जगत पिता बैठे हैं, राज योग सीख रहे हैं, वे कुंट में लक्ष्मी नारायन का राज्य था, वे भी भारत म में ही थे ना, मनुश्य समझते हैं, ऊपर कहां स्वर्ग होगा, अरे लक्ष्मी नारायन का यहां यादगार है, सरूर यहां ही राज्य किया होगा, यह देलवाडा मंदल तुम्हारा अभी का यादगार बना हुआ है, तुम राज योगी हो, अदर कुमार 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 उनका यादकार फिर भक्ती में बनता है देलवाडा नाम का भी कोई अर्थ होगा ना दिल लेने वाला कौन है ये आदी देव और आदी देवी भी राज योग सीख रहे हैं ये भी याद करेंगे उस निराकार परमपिता परमातमा को वह है उँचते उँच ज्यान सागर इस आदी देव के शरीर में बैठ सब बच्चों को समझाते हैं ये मंदर कब बना? क्यों बना? किनों का ये यादगार है? कुछ भी चानते नहीं देवियों आदी के कितने नाम लेते हैं? काली, दुरगा, अनपूर्णा अब सारे विश्व की अनपूर्णा कौन होगी? कौन सी देवियां अन की पूर्टी करती हैं? तुम जानते हो भारत स्वर्ग था, वहां तो अथा वैभव रहते हैं जबकि अभी ही 80-90 वर्ष पहले 10-12 आने मन अनाज मिलता था उससे पहले कितनी सस्ताई होगी? सत्युक में तो अनाज आधी बहुत सस्ता अच्छा होता है परन्तु ये भी कोई समझते नहीं बाप आकर तुम आत्माओं को पढ़ाते हैं आत्मा इन करमेंद्रियों से सुनती है आत्मा को ये आँखे मिले हैं देखने के लिए कान मिले हैं सुनने के लिए बाप कहते हैं मैं निराकार भी इस शरीर का आधार लेता हूं मुझे सदैव शिव ही कहते हैं मनुष्यों ने बहुत नाम रखे हैं रूद्र, शिव, सोमनाथ परन्तु मेरा एक ही नाम शिव है शिवाय नमा, भक्त भगवान को याद करते आए हैं उनको पच्चिस सो वर्ष हुए हैं भक्ती मार्ग में पहले अव्यभिचारी भक्ती थी अभी तो तुमने ठिककर भितर में डाल दिया है अभी इस भक्ती का अंत है सब को वापिस ले जाने में आया हूँ ये पुरानी दुनिया खत्म होनी है बॉम्स बने हुए हैं तो कितने में सब खल्लास हो जाएंगे सत्युग में कितने थोड़े सिर्फ नौन लाख होंगे बाकी इतने सब कहां जाएंगे ये लड़ाई अर्थक्वेक आधी होगी विनाश तो जरूर होना है यह है प्रजा पिता कितने ब्रह्मा कुमार कुमारियां हैं ब्रह्मा का बाप कौन है निराकार शिफ हम उनके पोत्रे-पोत्रियां है शिफ आबा से हम वर्सा लेते हैं तो उनको ही याद करना है, याद से ही पापों का पोझा उतरेगा, तुम जानते हो यह है ही विशिस पतित दुनिया, सत्यूग है वाइसलेस दुनिया, वहाँ विश यानि विकार होता नहीं, काईदे अनुसार एक ही बच्चा होता है, कभी अकाले मृत्यू नहीं होती है, है ही सुखदाम यहां तो कितना दुख है परन्तु ये बातें कोई भी चांते नहीं गीता सुनाते हैं श्रीमत भगवत गीता भगवानु वाच अच्छा भगवान कौन है कह देते श्री कृष्ण अरे वे तो छोटा बच्चा है वे कैसे राज्युक सिखलाएगा उस समय पतित दुनिया थोड़े ही है सद्गति के लिए राज्युक सिखलाने वाला तो यहां चाहिए गीता में लिखा हुआ भी है रूद्र गीता ज्यान यग्ये श्री कृष्ण गीता ज्यान यग्ये तो है नहीं ये ज्यान यग्ये कितने वर्षों से चलता आ रहा है इनकी समाप्ती कब होगी जब सारी स्रिष्टी इसमें स्वाहा होगी यग्ये जब समाप्त होता है तो उसमें सब कुछ स्वाहा करते हैं न ये यग्ये भी अंत तक चलता रहेगा ये पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है बाप कहते हैं मैं कालों का काल हूँ सब को लेने लिए आया तुम स्वर्ग के मालिक बनो, तुम जानते हो, इस समय सभी मनुष्य मात्र हैं, सदा दुर्भाग्यशाली, सत्युग में थे सदा सवभाग्यशाली, ये फर्क सबको समझाना है, यहां आते हैं तो अच्छी रीती समझते हैं, फिर घर जाते हैं तो सब खलास हो जाता, जैसे गर्ब जेल में अंजाम वाइदा कर आते हैं, हम पाप नहीं करेंगे, बाहर निकलते हैं तो फिर पाप करने लग पड़ते हैं, जेल बर्ड होते हैं ना, इस समय जो भी मनुष्य मात्र हैं, सब जेल बर्ड हैं, घड़ी घड़ी गर्ब जेल में जाकर सजाएं खाते है बाप कहते हैं अभी तुमको गर्ब जेल बर्ड बनने से छुडाते हैं सत्यूप में गर्ब को जेल नहीं कहेंगे तुमको इन सजाओं से बचाने आया हूं अब मुझे याद करो कोई भी पाप नहीं करो नश्टो मोहा बनो गाते हैं मेरा तो एक दूसरा न कोई ये कोई श्री कृष्ण की बात नहीं है श्री कृष्ण तो 84 चन्मले अब आकर ब्रम्मा बना है फिर वही श्री कृष्ण बनना है इसलिए इस शरीर में ही प्रवेश किया है ये बना बनाया ड्रामा है अभी भगवान ये सूर्यवंशी चंद्रवन्शी राजधानी स्थापन कर रहे हैं तुम्हारी भविश्य के लिए प्रालब्द बनाते हैं अभी तुम पुरुशार्थ कर अनेत जन्मों की प्रालब्द बना रहे हो बेहत के बाप द्वारा जो बाप स्वर्ग का प्रचैता है ये बातें समझने की हैं ड्रामा में हर एक एक्टर का अपना अपना पाठ है इसमें हम क्यों रोएं पीटें हम जीते जी उस एक बाप को याद करते हैं इस शरीर की भी हमको परवा नहीं है ये पुराना शरीर छूटे और हम बाबा के पास जाएं इस समय तुम भारत की कितनी सेवा करते हो तुम्हारे ही नाम गाई हुए है अनपूर्णा, दुर्गा, काली, आदी-आदी बाकी काली कोई ऐसे भयानक शकल वाली वा गनेश सूंड वाला थोड़े ही होता है मनुष्य तो मनुष्य ही होते हैं अब बाप समझाते हैं मैं तुम बच्चों को इन लक्ष्मी नारायन जैसा बना रहा हूँ तुम निश्चे करो हम भाबा से वर्सा ले रहे हैं फिर भविश्य में जाकर प्रिंस प्रिंसेस बनेंगे बाप जो स्वर्ग का रचैता है उनको कोई भी नहीं चानते जगदंबा को भी भूल गए हैं जिसका मंदिर बना हुआ है अभी वे चेतन्य में बैठे हैं कल्यू के बाद फिर सत्यूग होना है विनाश के लिए मनुष्य पूछते हैं अरे पहले तुम पढ़कर खोशियार तो हो जाओ महाभारत लडाई तो बरोबर हुई थी जिसके बाद ही स्वर्ग के द्वार खुले थे तो अब इन माताओं द्वारा स्वर्ग के द्वार खुल रहे हैं वंदे मातरम काते हैं ना पावन की ही वंदना की जाती है माताएं दो प्रकार की हैं एक है जिस्मानी, सोशल वर्कर, दूसरी है रूहानी, सोशल वर्कर, तुम्हारी है यह रूहानी यात्रा, तुम जानते हो हम यह शरीर छोड़ वापस जाने वाले हैं, भगवानु वाच, मन मनाभव, मुझ अपने बाप को याद करो, श्री क्रिश्न, बच्चा तो ऐसे नहीं कहेंगे न, उनको तो अपना बाप है, मन मनाभव का अर्थ कोई भी नहीं जानते, यह तो बाप कहते हैं, मुझे याद करो, तो विकर्म बिनाश होंगे, और उड़ने के पंक मिल जाएंगे, अभी तुम पत्तर बुद्धी से पारस बुद्धी बनते हो, रच्टा बाप तो सबका एक ही है, आदी देव और आदी देवी के मंदिर भी हैं, तुम उनके बच्चे यहां राज योग सीख रहे हो, यहां ही तुमने तपस्या की थी, तुम्हारा यादकार सामने खड़ा है, लक्षमी नारायन आदी को राजाई कैसे मिली, उनका यह मंदिर है, तुम हो राज रिशी, राजाई प्राप्त करने वा भारत का फिर से राज्य भाग्ये पाने लिए तुम पुरुशाट कर रहे हो, तुम भारत में स्वर्ग की राजाई स्थापन करते हो, अपने तन, मन, धन से सेवा करके, बाप की श्रीमत तुम पधित रावन राज्य से सबको लिबरेट करते हो, बाप है लिबरेटर, दुख हरता, सुख करता, तुमारे दुख हरने के लिए फूरानी दुनिया का विनाश कराते हैं, तुमको दुश्मन पर विजय पहनाते हैं, तो तुम माया जीत, जगत जीत बनेंगे, तुम कल्प कल्प राची लेते हो और फिर कमाते हो यह है रूद्र शिव का ज्ञान यग्ये जिससे ये विनाश च्वाला निकली है वे सब विनाश हो जाएंगे और तुम सदा सुखी बन जाएंगे दुख शुरू होता है द्वापर से बाप कहते हैं मैं आकर नर्गवासियों को स सत्यूगे शिवाले तुम बेहत के बाप से स्वर्ग के मालिक बनते हो तो यह खुशी का पारा चड़ना चाहिए ना अच्छा मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉर्निंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को दिल वर चांग सिक्वा फेम से नमस्ते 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 जी जीते जी बाप को याद कर वर्से का अधिकार लेना है, किसी भी बात की परवा नहीं करनी है दूसरा पॉइंट, शीमत पर अपने तन मन धन से भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा करनी है और सबको रावन से लिबरेट होने की युक्ती बतानी है वर्दान, योग ज्वाला द्वारा विश्व के किचडे को भस्म करने वाले विश्व परिवर्तक भव योग ज्वाला अर्थात, श्रीष्ट संकल्पों की शक्ति वन लगन की अगनी द्वारा ही अपवित्रता रूपी किचडे को भस्म कर सकते हो जैसे देवियों के यादगार में दिखाते हैं कि ज्वाला से आसुरी शक्तियों को खत्म कर दिया ये यादगार अभी का है तो पहले ज्वाला रूप बन आसुरी संसकार, स्वभाव सब कुछ भस्म कर संपूर्ण पावन बनों तब योग और पवित्रता की ज्वाला से विश्व के किचडे को भस्म कर विश्व परिवर्तन के निमित बनेंगे स्लोगन आज्याकारी वह है जो मन मत पर मत से मुक्त रह सदा श्रीमत पर चलता है अच्छा उम शांती